हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope के फ्रेंड्स आप अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme seven Pro के अंदर कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स और फीचर्स के बारे में। तो वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहने वाला है, बस वीडियो आपको कंप्लीट देखते रहना होगा। तो फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आपको क्या करना होगा कि आपके फोन के अंदर कुछ जेस्चर्स देखने को मिलते हैं। चलिए पहले उन जेस्चर्स को हम देखते हैं। तो हम पहले सेटिंग्स के अंदर चलते हैं। सेटिंग्स के अंदर आप जब आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कन्वीनियंस टूल्स का। तो कन्वीनियंस टूल्स के अंदर आपको जाना है। कन्वीनियंस टूल्स के अंदर जब आप आ जाते हैं तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा जेस्चर एंड मोशन का। तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जेस्चर एंड मोशन पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देखोगे तो सबसे पहले आपके सामने कुछ मोशंस देखने को मिल जाते हैं। तो पहले हम मोशंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो राइज टू बेक का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आपको, जो कि यहाँ इनेबल करके रखा हुआ है मैंने अभी। इसके बाद यहाँ से आप देखोगे तो एक और, और ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा जो कि है ऑटो एयर पिकअप कॉल्स। तो इसका क्या मतलब रहता है मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। जो ऑटो एयर पिकअप कॉल्स है आपका, अगर आपके पास कोई भी इनकमिंग कॉल आती है तो आप अपने फ़ोन को अपने कान के पास ले जाओगे, अपने ईयर के पास ले जाओगे तो वो ऑटोमेटिकली आंसर हो जाएगी। ठीक है, इसको बोलते हैं ऑटो एयर पिकअप कॉल्स। इसके बाद यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा auto switch to ear receiver. अब इसका मतलब ये है कि अगर आप किसी भी बंदे से बात कर रहे हैं, ठीक है, आप फ़ोन पे बात कर रहे हैं किसी भी बंदे से, स्पीकर पे आपका फ़ोन है, आप उस बंदे से बात करते करते अपने कान के पास अपने फ़ोन को ले जाएंगे तो ऑटोमेटिकली आपका फ़ोन रिसीवर में तब्दील हो जाएगा, यानी कि आपका स्पीकर जो बंद हो जाएगा और आपका जो ये वाला जो रिसीवर रहता है ये चालू हो जाएगा। ओके, I hope कि आप समझ गए होंगे। इसके बाद यहाँ से आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है यहाँ पे flip to mute call, flip to mute incoming calls. Okay, इसको एक्सप्लेन करते हैं आपको हम। ये जो फीचर्स हैं, अगर आप अपने पास कोई भी आपकी इनकमिंग कॉल आएगी तो आपको सिंपल सा क्या करना है, आपको अपना फ़ोन जो है इस प्रकार से फ्लिप कर देना है और आपका फ़ोन जैसे आप फ्लिप करते हैं इस प्रकार से तो आपका फ़ोन म्यूट हो जाता है। ओके, तो I hope कि आप समझ चुके होंगे। आप इसको भी इस प्रकार से कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मेरे को। तो ये हो गए आपके कुछ मोशंस। अब हम यहाँ पे बात करेंगे जेस्चर्स के बारे में। तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपका सबसे पहले देखेंगे आप जेस्चर स्क्रीनशॉट देखने को मिलता है, जो कि इनेबल हो रखा है। इसको आप इनेबल रखते हैं तो आप अपना थ्री फिंगर से कुछ इस प्रकार से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है इस डिवाइस के अंदर। ओके, जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप देख पा रहे होगे, यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ से आप देखेंगे तो स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स भी आपको देखने को मिलते हैं। तो आपको स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स पे क्लिक करना है। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप ज़रा एक बार क्लिक करेंगे, आपका स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का एक ऑप्शन है, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे और भी ऑप्शन देखने को मिलते हैं। जो पहला है double tap to turn on, इसको अगर आप इनेबल रख करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ से एक ऑप्शन है draw A O to enable camera, इसको भी इनेबल कर लेते हैं। Draw A B to turn on flash light, okay, इसको भी इनेबल कर लेते हैं। इसके बाद म्यूजिक कंट्रोल भी है, यहाँ से स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स में जाके आप और भी इनेबल कर सकते हो। चलिए जो मैंने अभी इनेबल किए हैं इसको हम एक्सप्लेन करते हैं। अगर आप अपनी स्क्रीन बंद के ऊपर डबल टैप करेंगे तो आपकी स्क्रीन ऑन हो जाएगी। अगर आप अपनी स्क्रीन ऑफ के टाइम पे अपनी स्क्रीन पे ओ ड्रॉ करेंगे तो कैमरा ओपन होगा। अगर आप अपनी स्क्रीन पे ड्रॉ करेंगे वी तो आपकी फ्लैश लाइट ओपन होगी। चलिए ट्राई कर लेते हैं। ओके, ओके, तो कैमरा आपका यहाँ पे ओपन हो गया है हमारे ओ बनाने के बाद। अब यहाँ से एक बार बी बनाते हैं, बी बनाया तो फ्लैश लाइट ओपन हो गई, ठीक है। तो ये फीचर्स काफ़ी अच्छे हैं इसके अंदर, जो कि मेरे को पर्सनली बहुत पसंद आए, तो इनका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे तरीके से ये वर्क करते हैं, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आपको अब तक वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर आपको वीडियो अब तक अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दें। ओके, इन सब फीचर्स के बाद अगर आपके फ़ोन के अंदर आपकी बैटरी परसेंटेज शो नहीं हो रही है, ठीक है, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ आती है अगर आप नया फ़ोन खरीदते हैं, तो आप इसको भी इनेबल कर सकते हो। तो वीडियो काफ़ी सिंपल है, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार का, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे देखोगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा show battery percentage on status bar, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। शो बैटरी परसेंटेज पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा do not display, जो कि do not display रखा है। तो आप इसको इनसाइड the battery icon कर सकते हैं, आउटसाइड the battery icon भी कर सकते हैं। तो जो भी चीज़ आपको अच्छा लगे आप उस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इनसाइड आइकॉन करता हूँ तो आप देखोगे तो बैटरी परसेंटेज बैटरी आइकॉन के अंदर शो हो रही है। ओके, अगर यहीं पर हम इसको आउटसाइड करते हैं तो यहाँ पे आपकी बैटरी परसेंटेज बाहर की तरफ शो होती है। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि अगर आपके फ़ोन के अंदर आप इंटरनेट यूज़ करते हो और आप चाहते हैं कि आपको पता लगे कि आप डेली कितना डाटा यूज़ कर चुके हैं, या फिर आप ये जानना चाहें कि भाई हम स्पीड कितनी आ रही है हमारी डिवाइस के अंदर, तो यहाँ पे आपको रियल टाइम नेटवर्क स्पीड का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। इसको आपको इनेबल करना है। इसको आप इनेबल करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपकी स्पीड आती है K B P S, M B P S आप पता कर पाएंगे। और यहाँ से आप देख पाओगे डाटा वन यूज़ इतना एम बी पर डे का, और आप इस प्रकार से आप इसको देख के समझ सकते हैं कि आप अपने फ़ोन के अंदर कितना डाटा यूज़ कर चुके कर चुके हैं या फिर कितना डाटा आपका रह गया है, फिर कितनी लिमिट है आपकी। ओके, तो I hope कि आपको फ्रेंड्स ये क्लियर हो चुका होगा जो भी मैंने अभी आपको बताया है। ओके, तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे तो आपको और भी चीज़ देखने को मिल जाती है, जैसे कि आपकी मैनेज नोटिफिकेशन। तो इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपनी नोटिफिकेशन को मैनेज कर सकते हैं। आप किन किन एप्लीकेशन की जो नोटिफिकेशन है उनको अलाउ करना चाहते हैं और किन एप्लीकेशन की नोटिफिकेशन आप बंद करना चाहते हैं। तो ये चीज़ मेरे को काफ़ी अच्छी लगी, यहाँ से आप नोटिफिकेशन भी मैनेज कर सकते हैं। इन सब फीचर्स के बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा आपके फ़ोन के अंदर do not disturb, तो आप इसके अंदर चलना है आपको। Do not disturb के अंदर आप आएंगे तो यहाँ पे मैं आपको do not disturb का सिस्टम समझा देता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो सबसे पहले आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इनेबल now, तो आप do not disturb को डायरेक्ट इनेबल भी कर सकते हो। ओके, तो फ्रेंड्स ये तो इसका फर्स्ट पॉइंट हो गया। इसके बाद यहाँ पे हम बात कर ले फ्रेंड्स कि आप यहाँ पे देखोगे do not disturb at schedule time, इसको आप शेड्यूल के हिसाब से भी लगा सकते हो। ओके, मतलब आपका जो do not disturb enable होगा वो शेड्यूल के हिसाब से होगा। यहाँ से जाके अपना शेड्यूल आप सिलेक्ट कर सकते हैं, स्लीप आप किस टाइम करेंगे और आप इस किस पर किस टाइम इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। ओके, इसके बाद यहाँ से आप देखेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा silence media when in do not disturb, मतलब अगर आप इसको इनेबल रखेंगे तो जब आप अपने फ़ोन को do not disturb के अंदर ले जाएंगे तो आपका मीडिया प्लेयर जो भी रहेगा वो साइलेंट रहेगा। ओके, कोई भी गाने की आवाज़ आपको नहीं आने वाली जब भी आप गाना प्ले करेंगे। तो अगर आपकी ई सेटिंग्स हो रखी है और आपको साउंड क्वालिटी साउंड शो नहीं हो रहा तो ये आप चेक कर सकते हैं। ओके, इसके बाद यहाँ से आप देखोगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अलाउड नोटिफिकेशन, जो कि आपके सामने यहाँ पे notification drawer, lock screen notification और don't wake screen. यहाँ पे इन्होंने बोल रखा है कि आपको जो नोटिफिकेशन के अंदर इस पर आप क्लिक करते हैं एक बार, ठीक है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो नोटिफिकेशन रहेंगी वो यहाँ से आप देखोगे do not light up screen when screen is off। आपकी स्क्रीन ऑफ है तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपकी स्क्रीन ऑन नहीं होगी, आपको कोई भी कोई भी नोटिफिकेशन क्यों ना आ जाए। ओके, यहाँ से जाके उसको लाइट अप स्क्रीन भी कर सकते हो अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए, और यहाँ पे do not allow भी कर सकते हैं। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे तो स्टेटस बार और बैनर एट टॉप स्क्रीन, इसको अगर आप इनेबल करोगे तो यहाँ पे आपको स्टेटस बार के अंदर आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगी आपकी। चलिए फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये समझ आ गया होगा। अब यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा कि आपको यहाँ पे मैसेज अलाउ है या नहीं, तो यहाँ से आपको मैसेज अलाउ नहीं है, यहाँ से क्लिक करके आप इसको मैसेज अलाउ भी कर सकते हो, फ्रॉम एनीवन किसी एक पे चूज कर सकते हो, या फिर ओनली फ्रॉम फ्रॉम कॉन्टैक्ट्स, आपके जो कॉन्टैक्ट के अंदर नंबर से उनके मैसेज आप यहाँ पे केवल आपके पास आएंगे do not disturb के टाइम। या फिर आप यहाँ पे देखोगे तो स्टैंडर्ड कॉन्टैक्ट्स ओनली, कुछ कॉन्टैक्ट्स जो आप सिलेक्ट करेंगे उनके। ओके, तो फ्रेंड्स अभी हम यहाँ पे इसको डिनाई डिनाई कर देते हैं और यहाँ से हम कोई भी मैसेज नहीं चाहते। इसके बाद यहाँ से आप देखोगे तो यहाँ से आपका अलाउ कॉल्स पे भी यही सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, अपने हिसाब से कस्टमाइज करके रख सकते हो। इसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे रिंग फॉर रिपीटेड कॉल्स। अगर आप इसको इनेबल करके रखते हैं तो रिंग फॉर रिपीटेड कॉल आपका किस प्रकार से काम करता है मैं आपको वो बता देता हूँ। ओके, तो फ्रेंड्स यहाँ से आप देखेंगे तो रिंग फॉर रिपीटेड कॉल्स जो आपका ऑप्शन है वो आपका काम करता है जब आपके पास विद इन थ्री मिनट कोई भी कॉल आती है। ओके, अगर आपके पास तीन मिनट के अंदर अंदर कोई भी कॉल आएगी तब आपका ये काम करता है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ है। आपके पास एक रिंग आई तब आपका फ़ोन नहीं रिंग होगा, आपके पास तीन मिनट के अंदर अंदर फिर से उसी नंबर से कॉल आती है तब आपका फ़ोन रिंग होना स्टार्ट कर देगा। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो ये फीचर्स मेरे को सबसे अच्छे लगते हैं। अगर आप अपने डिवाइस के अंदर ओ टी जी कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे एडिशनल सेटिंग्स का, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। एडिशनल सेटिंग्स पे आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो ओ टी जी कनेक्शन का आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको आपको इनेबल करेंगे तो यहाँ से आप ओ टी जी कनेक्शन यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये आपका ऑटोमेटिकली दस मिनट के अंदर बंद हो जाता है जब आप इसको यूज़ नहीं करते हो। ओके, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी लगती है, आप इसको भी यहाँ से देख सकते हो। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर डबल एप्लीकेशन जनरेट करना चाहते हैं तो वो आप जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप देखोगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐप क्लोनर का, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इन एप्लीकेशन को डबल एप्लीकेशन में कन्वर्ट कर सकते हो। अमेजॉन शॉपिंग हो गया, फेसबुक हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, गूगल प्ले हो गया, व्हाट्सअप, इन सब एप्लीकेशन को आप डबल एप्लीकेशन बना सकते हो, उनका क्लोन ऐप इनको आप कर सकते हो। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन शो हो रहा होगा प्राइवेसी। प्राइवेसी के बारे में आपको थोड़ा बता देता हूँ फ्रेंड्स, और बाकी जानकारी आप मेरे चैनल पे जाके इसके और बहुत सारे वीडियो मैंने बनाई हुई है उस बारे में आप जाके देख सकते हो। तो प्राइवेसी के अंदर यहाँ से आप ऐप परमिशन देखोगे तो यहाँ से आप ऐप परमिशन अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो, किन एप्लीकेशन को आपको परमिशन देना है किन को नहीं। ओके, लेकिन इसके बाद यहाँ पे आप देखोगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पे ऐप्स लॉक का, जो कि तीन एप्लीकेशन मैंने इसके अंदर लॉक कर रखे हैं, जो कि मैं आपको फ्यूचर में बता दूंगा, मतलब मेरे चैनल पे जो वीडियो है उन पर जाके आप चेक कर सकते हो। ओके, इसके बाद यहाँ से आप देखोगे तो ऐप लॉक कैसे लगाएंगे वो तो मैंने आपको अपने वीडियो पे बताया हुआ है, मेरी वीडियो आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप देखेंगे तो किड स्पेस देखने को मिलता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बारे में भी मैं आपको बात कर, बताने वाला हूँ। इसके बाद यहाँ से आप देखोगे तो आपको प्राइवेट सेव का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। प्राइवेट सेव के अंदर आप फोटोज़ और वीडियोस हाइड कर सकते हैं, जिसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई है, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाके देख सकते हो। तो अभी यहाँ पे जो किड्स स्पेस है इसके बारे में बात कर लेते हैं, तो इस पर क्लिक करना है आपको और एग्री कर लेना है।
तो यहाँ पे आप सिंपल सा देखेंगे कि आपका जो सबसे पहले आपको ऊपर ऑप्शन देखने को मिलेगा ड्यूरेशन अलाउड ईच टाइम, मतलब आप किड स्पेस आपका कितनी देर तक काम करेगा, मतलब आप किसी बच्चे को फ़ोन दे रहे हैं तो वो कितनी देर तक यूज़ करेगा। यहाँ पर तीस मिनट सेलेक्ट हो रखा है, इसको आप इंक्रीज और डिक्रीज भी कर सकते हो। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे तो आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा apps allowed to be exit, मतलब एक्सिस्ट, मतलब कि आप किन किन ऐप्स का एक्सेस रखना चाहते हो जब आपका फ़ोन किड स्पेस के अंदर हो। मतलब आप किसी बच्चे को फ़ोन दे रहे हैं तो आपके फ़ोन के अंदर कौन कौन से एप्लीकेशन उस टाइम वर्क करना चाहिए, फेसबुक वर्क करना चाहिए या फिर फ्लिपकार्ट वर्क करना चाहिए, जो भी आप यहाँ से एप्लीकेशन चूज़ करेंगे वो एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर वर्क करेंगे। ओके, तो फ्रेंड्स इसके बाद यहाँ से हम चूज़ कर लेते हैं एक एप्लीकेशन जिसका मैं यूज़ चाहता हूँ। चलिए मैं रहने देता हूँ ऐसे कैमरा, मैंने बच्चों को किसी को वीडियो बनाने के लिए दिया है तो कैमरा मैं यहाँ से रहने देता हूँ और इसको हम इंटर किड स्पेस करते हैं। तो आपको कुछ ऐसा देखने को मिलता है, आपके सामने बस कोई एप्लीकेशन शो नहीं होगा सिवाय कैमरा के, आप बस कैमरा यूज़ कर सकते हैं। इससे बाहर आने के लिए आपको सिंपल सा यहाँ पे क्वाइट किड्स स्पेस पे क्लिक कर देना होगा। इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना पासवर्ड डालना है और आप अपने वापस से नॉर्मल डिवाइस के अंदर आ जाते हैं। ओके, तो ये चीज़ भी मेरे को काफ़ी पर्सनली काफ़ी अच्छी लगी। यहाँ पे आपकी होम स्क्रीन है, आप इसको काफ़ी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं। चलिए मैं आपको कस्टमाइज करके दिखा रहा हूँ। आपको टू फिंगर से इस प्रकार से पिंच आउट करना है। पिंच आउट करने के बाद यहाँ से आप देखोगे तो आप किसी भी एप्लीकेशन को ऐसे सेलेक्ट करके इनको आप रिमूव करा सकते हो। ओके, जैसे कि मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया और ये यहाँ पे रिमूव, हम इनको कहीं से कहीं भी ले ले जा सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ रहती है। ओके, तो ये चीज़ भी आप इस एप्लीकेशन के अंदर एक साथ इनको ड्रैग डाउन कर सकते हो इन एप्लीकेशंस को। ओके, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी चीज़ रहेगी। आप एक बार में इनको एक साथ कहीं भी ड्रैग डाउन करा सकते हैं। इसके बाद फिर से आप यहाँ से पिंच आउट करें और मैं आपको एक्सप्लेन कर लूँ। यहाँ पे आपको देखेंगे आप वॉलपेपर अपने हिसाब से लगा सकते हैं। वॉलपेपर यहाँ से आप लाइव वॉलपेपर चेंज कर सकते हो। जो भी वॉलपेपर आपको पर्सनली अच्छा लगे आप उसको यहाँ से सिलेक्ट करके रहने दे सकते हैं। ओके, तो वॉलपेपर भी आप सेट कर सकते हैं। इसके बाद आप फिर से यहाँ पे पिंच आउट करना है, यहाँ पे आप देखेंगे इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो यहाँ से रोल और क्लब स्लाइड और भी और भी ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, फ्लिप स्लाइड, ठीक है, कार्ड स्लाइड, ये सब आप अपने हिसाब से जो भी स्लाइड आपको पसंद हो, ठीक है, जो भी आपको फ्लिप अच्छा लग रहा हो, मतलब जो भी स्टाइल्स आपको पसंद हो वो आप यहाँ से चूज़ करके इनको यूज़ में ले सकते हो। इसके बाद यहाँ से आपको सेटिंग्स देखने को मिल जाती हैं। तो सेटिंग्स के अंदर आप आ जाते हैं तो यहाँ पे आप सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिलेगा आपको होम स्क्रीन मोड, जो कि ड्रॉअर मोड हो रखा है। यहाँ से आप इसको सिंपल मोड, स्टैंडर्ड मोड भी कर सकते हैं। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे तो आपका सबसे पहले आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा आइकॉन ऑटोफिल। इसको अगर आप इनेबल करते हैं तो आप अपने फ़ोन के अंदर से कोई भी एप्लीकेशन रिमूव करते हैं तो उसका जो स्थान जो खाली होगा वो ऑटोमेटिकली दूसरे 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 एप्लीकेशन के साथ उसको फिल कर दिया जाता है। ओके, इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आप देखोगे तो आपको swipe down on home screen, यहाँ पे आपको सर्च का रखा है, तो यहाँ से आप नोटिफिकेशन ड्रॉअर भी ओपन कर सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप देखेंगे तो यहाँ से आपको सेट थीम और सेट वॉलपेपर का ऑप्शन देखने को मिल ही जाता है। इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा सेट आइकॉन स्टाइल, तो आपको इस पर क्लिक करना है। तो अपने जो आइकॉन्स रहेंगे आपके, ठीक है, ऐप्स का जो आइकॉन है उसको आप कस्टमाइज कर सकते हो। ठीक है, मटेरियल स्टाइल ट्राई करते हैं। मटेरियल स्टाइल आपको ऐसा देखने को मिलता है। चलिए हम इसको सिंपल सा डायरेक्ट कस्टम कर लेते हैं। एग्री करेंगे और इनकी शेप हम ऐसी ले लेते हैं या फिर ऐसी शेप भी आप देख सकते हैं, फिर इसकी शेप आप राउंड भी रख सकते हैं। तो चलिए हम ये वाली शेप शेप रखते हैं इसकी, और इसमें हम यहाँ से अब इसका साइज बड़ा कर सकते हैं, ठीक है, और इसका पूरा साइज छोटा कर सकते हैं, और इनका जो लोगो है उसका साइज यहाँ से हम कम या ज़्यादा कर सकते हैं, और यहाँ से हम इसको अप्लाई कर देते हैं।
अप्लाई करने के बाद आप, आप देखोगे तो आपके एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से काम करने लगते हैं और जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। तो फ्रेंड्स I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।